आप सभी लोगों का डिमांड था कि मैं एक नया देसी DIY monster fish pond बनाऊं और अपने पास Monster Fish रखूं। तो finally आज मैं एक नया देसी DIY monster fish pond बनाने जा रहा हूं और मैं इस नए Monster Fish Pond के अंदर रखने वाला हूं oscar fish को। मैंने छह oscar fish खरीदा है, ये सभी इंपोर्टेड oscar fish है। टाइगर ऑस्कर दो है और दो अल्बाइनो ऑस्कर है और एक रेड और एक मैंगो ऑस्कर है। ये सभी इंपोर्टेड oscar fish है। आप इनका कलर और इनका पैटर्न्स देख सकते हैं। मैं एक बार अभी इन, इस प्लास्टिक को खोलूंगा तब आपको दिखाऊंगा, तब आप देखिएगा बहुत ये खूबसूरत और बहुत प्यारे ये सभी फिशेज हैं। और अगर आपको भी oscar fish पसंद है तो आप इस तरह का देसी DIY monster fish pond बनाकर उसके अंदर oscar fish रख सकते हैं। बस आपको इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना है और इस वीडियो को एक लाइक कर देना है। तो चलिए अब इन ऑस्कर फिशेज के लिए एक नया खूबसूरत सा प्यारा सा घर बनाते हैं, लेकिन उससे पहले मैं इन ऑस्कर फिशेज को इस प्लास्टिक से बाहर निकालने वाला हूँ, क्योंकि ये रात भर से ही इस प्लास्टिक के अंदर है, तो कहीं ना कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। तो इससे बढ़िया है कि सबसे पहले मैं इन्हें यहाँ से बाहर निकाल दूँ। सबसे पहले मैंने इन सभी प्यारे प्यारे ऑस्कर्स को इस प्लास्टिक से बाहर निकाला और इस टोकरी के अंदर रखा ताकि ये फ्रेश हवा, ताज़ी हवा का मज़ा ले पाए। तब तक हम इनके प्यारे से घर को बनाना शुरू करते हैं। तो मैं इन ऑस्कर्स को रखने वाला हूँ आउटडोर ही। जिस तरह के मैं अपने सभी बाकी पॉन्ड्स को बनाता हूँ, डिज़ाइन करता हूँ, उसी तरह मैंने ऑस्कर का pond भी डिज़ाइन किया, लेकिन ये बाकी सभी pond से काफ़ी ज़्यादा अलग होने वाला है, क्योंकि मैं इस pond को बनाने वाला हूँ इस थर्माकोल कैरेट के अंदर। ये वही थर्माकोल कैरेट है जिसके अंदर जो खाने वाली मछलियाँ मार्केट के अंदर मिलती हैं, फ्रिज मछलियाँ, उनको एक्सपोर्ट किया जाता है, शिप किया जाता है। और कई बार aquarium फिशेस को भी इस तरह के बॉक्स के अंदर, थर्माकोल बॉक्स के अंदर शिप किया जाता है। तो इसी के अंदर मैं इनका pond बनाने वाला हूँ। ये काफ़ी बड़े साइज़ का भी है और यहाँ पर ये सभी ऑस्कर काफ़ी अच्छी तरह से रह सकती हैं। और अगर साइज़ कंपैरिजन की बात करें तो ये टू फीट के tank से भी बड़ा है। तो इन सभी ऑस्कर्स को जल्दी से रेज करने के लिए, बड़ा करने के लिए मैंने ये थर्माकोल का बॉक्स सेलेक्ट किया है। तो जल्दी से करते हैं इसे पानी से फिल। और पानी से फिल होने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा एंटी क्लोरीन भी डाल दिया, क्योंकि ये फ्रेश पानी है, ताज़ा पानी है, तो इसके अंदर ऑस्कर्स को कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके बाद मैं लगाने वाला हूँ इसके अंदर फिल्ट्रेशन। फिल्ट्रेशन के लिए मैं यहाँ पर इंटरनल फिल्टर यूज़ कर रहा हूँ। ऑस्कर्स के लिए फिल्ट्रेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खाते हैं, साथ ही ये बहुत ज़्यादा पूप भी करते हैं, गंदगी भी ज़्यादा करते हैं। तो इनके pond को, इनके घर को साफ़ रखने के लिए हमें फिल्ट्रेशन का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने अभी तक जितने भी pond बनाए हैं, जितने भी pond को डिज़ाइन किया, उनके अंदर मैं फिल्ट्रेशन नहीं इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन ऑस्कर्स के लिए फिल्ट्रेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस इंटरनल फिल्टर को जल्दी से मैंने सेट किया और उसके बाद मैंने इसको चेक भी किया और ये अच्छी तरह से काम कर रहा है। तो अब बारी आता है ऑस्कर्स को इस pond के पानी से एक्लिमेट करने का। तो यहाँ पर मैं ये नॉर्मल पाइप इस्तेमाल कर रहा हूँ, जिससे कि जो pond का पानी है वो टोकरी के अंदर आएगा। धीरे धीरे करके ये ऑस्कर्स इस पानी में एक्लिमेट होते रहेंगे। इस प्रोसेस में तो थोड़ा टाइम लगेगा, तो इसे होने देते हैं और मैं आपको थोड़ी देर के बाद मिलता हूँ। इस टोकरी के अंदर का पानी का लेवल अब बढ़ गया है पहले से, साथ ही हमारे ऑस्कर्स भी इस पानी के अंदर एक्लिमेट हो गए हैं अच्छी तरह से। अब आप देखिए ये अच्छी तरह से स्विमिंग भी कर रहे हैं, तैर भी रहे हैं। तो अब इन ऑस्कर्स को एक एक करके पकड़ते हैं और उनको छोड़ते हैं इनके नए घर के अंदर। और आप सोच रहे होंगे कि ये pond इतनी जल्दी बन गया, हाँ, ये इतनी जल्दी बन गया है, इसके अंदर और कोई चीज़ मैं ऐड नहीं करने वाला हूँ। ऐसा क्यों, वो मैं आपको थोड़ी देर बाद बताता हूँ। ऑस्कर से ही रिलेटेड वो इशू है, इसीलिए मैं इस pond के अंदर कुछ ऐड नहीं कर रहा हूँ। फिलहाल के लिए इन मछलियों को, इन oscar fishes को ही ऐड करते हैं इस pond के अंदर। अभी आप साथ में इनका कलर पैटर्न भी देख पा रहे होंगे। इनका कलर पैटर्न बहुत प्यारा, बहुत खूबसूरत है। इनका कलर भी काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। ये सभी इंपोर्टेड ऑस्कर्स हैं। आप इनमें से कोई भी ऑस्कर को देखिए, उन सभी का कलर बहुत ज़्यादा ब्राइट, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। जो लोकली मेरे यहाँ पर oscar fishes मिलते हैं तो उनका कलर उतना अच्छा नहीं होता है, मतलब कि उनका क्वालिटी जनरल क्वालिटी के ही होते हैं। लेकिन ये सभी इंपोर्टेड क्वालिटी के हैं। मैं इन्हीं तरह के ऑस्कर्स को काफ़ी लंबे समय से ढूंढ रहा था और finally ये मुझे मिल गए हैं। तो मैंने इन सभी ऑस्कर्स को छोड़ दिया इनके प्यारे से नए से घर के अंदर। अभी फ़िलहाल ये सभी बॉटम में एक किनारे पर ही बैठे हुए हैं। ऑस्कर्स को जब भी अपने जगह पर शिफ्ट करते हैं तो वो इसी तरह डरते हैं, छुपते हैं, लेकिन कुछ ही दिनों में ये इस जगह के बॉस बन जाएंगे और जब मैं कोई नई मछली लाऊंगा तो ये उस पर अटैक भी करेंगे। फिलहाल के लिए तो ये अभी यहाँ पर एडजस्ट हो जाएं जल्दी से। साथ ही में मैं इस pond के अंदर मिथिलीन ब्लू भी डालने वाला हूँ, क्योंकि मैंने नोटिस किया था कि इन ऑस्कर्स का जो फिन है, जो स्किन है, वो थोड़ा थोड़ा डैमेज हो गया था पैकेजिंग या और डिलीवरी के समय शायद हुआ होगा। तो इसीलिए मैं थोड़ा सा मिथिलीन ब्लू भी डाल देता हूँ ताकि ताकि इन्हें आगे चल के कोई बीमारी ना हो। और इनको थोड़ा टाइम देते हैं इस जगह पे, इस नए जगह पे एडजस्ट होने के लिए। तो मैं ये नेक्स्ट डे अगले दिन रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो अगले दिन का हाल उतना खास, उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि आप पानी का कलर देखिए कितना ज़्यादा अजीब सा, गंदा सा हो गया है, क्योंकि कल रात में मेरे यहाँ पर बारिश हुआ, जिसके कारण जो यहाँ पर पौधे वगैरह हैं उनकी सूखी पत्तियाँ इसके ऊपर गिर गई, साथ ही पानी का रंग भी काफ़ी मैला जैसा हो गया है। तो मैं अभी इस pond को पूरा साफ़ करने वाला हूँ और उसके बाद नया साफ़ पानी भरूंगा। और आप सोच रहे होंगे इस pond का पानी का लेवल इतना कम क्यों है, क्योंकि इस pond में रात में मैंने देखा था कि इस जगह से पानी लीक कर रहा था, हल्का हल्का एक एक बूंद जैसा लीक कर रहा था। तो कल रात में ही मैंने कुछ जुगाड़ लगाकर यहाँ पर इस चीज़ को सील किया और अब जाके पानी रुक गया है और अब ये बिल्कुल लीक नहीं कर रहा है। और अब मैं इस pond को क्लीन करता हूँ और इसके पानी को पूरा चेंज करता हूँ। और मैं इन ऑस्कर्स को आज पहली बार फीड भी करने वाला हूँ, देखते हैं कि ये खाना खाते हैं या नहीं। तो मैंने इस pond का पूरा पानी क्लीन कर दिया, साफ कर दिया है। और अब आप इन ऑस्कर्स को देखिए, अब ये कितने अच्छे, कितने प्यारे दिख रहे हैं साफ पानी के अंदर। अभी फिलहाल वाटर चेंज होने के कारण ये थोड़े से डर गए हैं और नीचे बॉटम के साइड बैठे हुए हैं। और जैसे ही मैंने फिल्ट्रेशन शुरू किया तो ये और भी ज़्यादा डर गए और फिल्टर के आसपास पूरा जाकर चिपक गए हैं, क्योंकि उस जगह पे इन्हें हाइडिंग जैसा स्पेस मिल रहा है, थोड़ा छुपने जैसा जगह मिल रहा है। अभी ये ऑस्कर्स छोटे साइज़ के हैं, दो से ढाई इंच, तीन इंच के ये ऑस्कर्स होंगे, तो इसीलिए अभी बेबी साइज़ के ही हैं लगभग, तो इसीलिए ज़्यादा छुपना पसंद कर रहे हैं, ज़्यादा एक जगह पे रहना पसंद कर रहे हैं। तो यही ऑस्कर्स जब बड़े हो जाएंगे तो किसी को यहाँ पर छुपने नहीं देंगे। तो अभी इनको एक्साइट करने के लिए, इनको थोड़ा खुश करने के लिए मैं इनको फीड दे देता हूँ, थोड़ा खाना दे देता हूँ। कल से जब से मैंने इनको यहाँ पर छोड़ा है तब से मैंने एक भी बार इन्हें फीड नहीं दिया है, खाना नहीं दिया है। तो खाना देने के बाद भी ये नीचे ही की ओर बैठे हुए थे, ऊपर की ओर नहीं आ रहे थे। खाना आप देखिए ऊपर तैर रहा है, फिर भी ये ऊपर नहीं आ रहा है। तो मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड किया और कैमरा को सेट करके यहाँ से हट गया। मुझे लग रहा था कि मुझसे डर कर ये खाना शायद नहीं खा रहे हैं, तो इसीलिए मैंने ये सब किया। और थोड़ी देर के बाद ही ये सभी ऑस्कर्स एक्टिव हो गए और फिल्टर को छोड़कर आसपास घूमने लगे। साथ ही फीड भी लेना शुरू कर दिया इन्होंने, खाना खाना भी शुरू कर दिया है। सभी ऑस्कर्स काफ़ी हेल्दी हैं, काफ़ी अच्छी तरह से मूव कर रहे हैं, घूम फिर रहे हैं और खाना भी अच्छी तरह से खा रहे हैं। बस ये नए जगह पे आए हैं तो थोड़ा डर रहे हैं। और मैंने इस pond के अंदर कोई डेकोरेशन वाला सामान या फिर स्टोन इसलिए ऐड नहीं किया है क्योंकि जब ये ऑस्कर इस जगह पे एडजस्ट हो जाएंगे तो ये अपने हिसाब से ही चीज़ें करने लगते हैं। किसी प्लांट को उखाड़ के कहीं और फेंक देंगे, कहीं स्टोन्स को उठा उठा कर इधर उधर रखते चलेंगे अब और अपना घर अपने हिसाब से सजाते रहते हैं। तो इसीलिए मैंने इस pond के अंदर वैसा कुछ डाला नहीं है, लेकिन जब मैं फ्यूचर में कभी ऑस्कर्स के लिए tank setup करूंगा तो उसको अच्छी तरह से डिज़ाइन करूंगा। फिर जब मैं वापस आया तो मैंने देखा कि पूरा जितना भी मैंने fish फूड खाना इनका दिया था सारा ख़त्म हो गया था और अभी भी ऑस्कर्स ऊपर की ओर ही घूम रहे थे, देख रहे थे कि कहीं कुछ और थोड़ा मोड़ा खाना बचा तो नहीं है। तो इसीलिए मैंने दोबारा इनको फीड किया, दोबारा इनको खाना दिया और इस बार मैं इनके सामने इनके साथ ही बैठा रहा और थोड़ा ये हिचकिचाए लेकिन मुझसे डरे नहीं और थोड़ी देर में ही इन्होंने मेरे सामने ही खाना खाना शुरू कर दिया। यही क्वालिटी होता है अच्छे क्वालिटी के अच्छे ब्लड लाइन के फिशेस का कि वो बहुत जल्द ही किसी भी इन्वायरमेंट में एडजस्ट हो जाते हैं और खाना भी जल्द से जल्द खाना शुरू कर देते हैं। और आप सोच रहे हो कि मैंने इन प्यारे प्यारे से ऑस्कर्स को लाया कहाँ से है, तो मैंने इनको लाया है कोलकाता पेट मार्केट से। लास्ट संडे को मैं वहीं पर गया था और वहाँ से मैंने काफ़ी सारी और दूसरी भी फिशेस को ख़रीदा है और इन ऑस्कर्स को भी वहीं से मैंने लाया है। बहुत जल्दी मैं आपको बाकी के फिशेस को भी दिखाऊंगा और साथ ही कोलकाता पेट मार्केट के बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। फिलहाल के लिए अगर आपको मेरे ऑस्कर्स पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Okay bye.